झाला कुश्चन क्या है साधरान नमक का राशनिक सुतरहाँ, यहाँ पे चार अपसन है, चारापसन में से आपको जो सही है उसको टिक करना है, तो इसका सही पहलेंगे तो क्या होने होला है इसलिए पहला अप्षन सही है ये तिनों अप्षन गलत है इसके वद मैं और एक क्वेश्चन क्या है कार्बन को क्या किया जा रहा है बायू में जलने पर कार्बन डेक्साइट बनना उधारना यह पिचार अप्सन है साइजन अभीक्रिया, विस्थापन अभीक्रिया, दिविस्थापन अभीक्रिया, बियोजन अभीक्रिया तो पहले आपको जो statement दिया है कार्बन को बायू में जलने पर कार्बन डेक्साइड बन रहा है इसकी रास्यानिक सम्मिकरान पहले लिखना है तो किसको हम लोग बायू में जला रहे हैं कार्बन को तो कार्बन मतलब C, बायू मतलब oxygen, जलाने पर क्या बना? CO2 ठीक यह रास्यानिक सम्मिकरान हो गया आप यह किसकी उधरान है आपको पहले बोल रहा है सैंजन अविकरिया, तो सैंजन अविकरिया क्या होता है? जिसमें दो या फिर दो से अविकर्मक मिलके एकल उतपाद बनाते हैं सैंजन अविकरिया, तो पहला अप्सन सैंजन अविकरिया पुछा था, उसी को टिक कर देना है इसके बाद question है, Na2CO3 का सामन नाव, तो यहां पर आपको दिया है Na2CO3 इसकी साधरान नाम पूछ रहा है, चार अप्सन दिया है, एक बोला है पीरन जक्चों, दूसरा वेकिंग पॉडर, तीसरा धावन सोडा, चौथा प्लास्टर अप्पेरिस, चार अप्सन में से कंसा सही है, आपको टिक मानना, इसका साधरान नाम पूछ रहा है Na2CO3 की राशनिंग नाम क्या है, सोडियम कार्वनेट, इसका नाम क्या होगा, सोडियम कार्वनेट, लेकिन इसकी साधरान नाम पूछ रहा है, तो इसका नाम साधरान क्या होता है, धावन सोडा, दावन, soda को आपको टिक मारना, ठीक, इसके बद और एक सट कुश्चन दिया हूं, मैं, क्या है, सल्फर डियोक्साइट का जलिये बिलियन, क्या होगा, पूछ रहा है, सल्फर डियोक्साइट, तो सल्फर डियोक्साइट मतलब, A02, उसकी जलिये बिलियन मतलब, H2, तो इयी क्या बना देगा आपका, H2, A04, तो H2, A04 क्या है, VGC, अफर अमिलियोक्साइट का, तो यहाँ पर औप्सण दिया है, अमिलियोक्साइट दिया है, तो आपको किसको टिक करना है, अमिल यह वाले को, टिक करना है इसका दोर एक last question लिया हूँ में क्या है एक billion का pH मान 5 है pH मान जो है 5 कितना है 5 तो पूछ रहे billion अमलिय होगा चारिय होगा उदासिन होगा सबी होगा पूछ रहे तो pH scale कहां से कहां तक होता है pH scale अपका 7 जो होता है उदासिन होते है 0 और 7 के बीच में 5 आता है तो 0 से 7 के बीच में क्या होता है acid होते है मतलब अमला होते है और ये होता है base मतलब 4 तो pH मान 5 बोल रहे तो ये क्या होने वाला है अमलियो तो आपको अमलियो में टिक मार देना है तो उमीद करता हूँ आज जो बहुत भी कल्पी में 5 questions लिये थे science की अप लोग को अच्छी तरी किसे समझ में आ गया वीडियो अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल में पहली बार है तो चैनल को subscribe कर दीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों में अधिक से अधिक सेयर कर देजिए